तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर नंबर 22। तो यहाँ पर हम बात करेंगे Economic Development के बारे में। क्या फ़र्क होता है इकोनॉमिक ग्रोथ और Economic Development में, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो अगर Economic Development की बात करें तो किसी भी economy में अगर प्रोडक्शन बढ़ती है समय के हिसाब से, ओके, प्रोडक्शन बढ़ने के साथ साथ अगर लोगों को क्वालिटी लाइफ मिलती है, ओके, इसी economy में, तो तब हम बोलेंगे कि Economic Development हो रही है। तो वहाँ पर हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं Economic Development। तो यहाँ पर जो हमारी सोसाइटी है, जो लोग हैं, जो उनकी ज़िंदगी है, उसकी बेटरमेंट की यहाँ पर बात की जा रही है, उनकी क्वालिटी लाइफ के बारे में बात की जा रही है और साथ ही साथ जो है प्रोडक्शन है वो भी राइज हो रही है किसी भी economy में। तो प्रोडक्शन किसी भी सेक्टर में हो सकती है, चाहे वो एग्रीकल्चर सेक्टर है, चाहे वो सर्विस सेक्टर है, चाहे वो सेकेंडरी सेक्टर है, ओके। तो यहाँ पर जो हमारे Economist हैं उन्होंने कुछ इंडिकेटर्स बताए हैं कि कैसे हम जो है क्वालिटी लाइफ जो है वो कह सकते हैं कि किसी भी economy में अच्छी लाइफ, क्वालिटी लाइफ लोगों को मिल रही है। तो कुछ यहाँ पर वेरिएबल्स हैं जहाँ की जबकि बात उनकी की गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात बोली गई है जो लेवल ऑफ न्यूट्रिशन है। तो खाना तो हर कोई खाता है, ख़ासतौर पे जो, जो लोग दिहाड़ी करते हैं, मजदूरी करते हैं, ओके, वो भी खाना खाते हैं। लेकिन होता क्या है, उनके खाने में, डाइट में जो न्यूट्रिशन लेवल होता है कई बार ज़ीरो होता है, कई बार बहुत कम होता है, जिसकी वजह से जो बच्चे आगे जब पैदा होते हैं, ओके, उनके अंदर वो सीधे माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम्स होनी, होनी जो शुरू हो जाती हैं। बाय बर्थ ही उनको जो है लो बर्थ वेट मिलता है, ओके, और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है बच्चे के अंदर डेवलप होनी शुरू हो जाती हैं और कई बार जो है बच्चे की डेथ हो जाती है पाँच साल की उम्र होने से पहले पहले ही। तो यहाँ पर अगर पूरी economy को जितने भी लोग वहाँ पर रह रहे हैं अच्छी न्यूट्रिशनल डाइट मिल रही है तो हम उसको मानेंगे कि एक क्वालिटी लाइफ वहाँ पर मिल रही है। तो वहाँ पर कह सकते हैं कि Economic Development हुई है। साथ ही साथ जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं, जो लोगों को हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं in the name of hospitals, medicines, इसके अलावा जो सेफ ड्रिंकिंग वाटर है, वैक्सीनेशन और सैनिटेशन, अगर इन सभी चीज़ों का प्रबंध अच्छे से लोगों को दिया गया है, अगर घर में रह रहे हैं तो वहाँ पर सैनिटेशन जो प्रबंध हो, पानी की निकासी अच्छे से हो, बच्चे जब छोटे हैं वैक्सीनेशन अच्छे से हो, ओके, पीने के लिए साफ़ पानी उपलब्ध हो, वहाँ पर मच्छर वगैरह पैदा ना हो, ऐसी कोई भी जो है गंदगी वाली जो अगर जगह है उसकी सफाई होती हो, तो ऐसी फैसिलिटी जिससे ह्यूमन बीइंग को जो है किसी ना किसी तरीके से हम फैसिलिटेट करें, ओके, तो उसको हम बोलेंगे कि हाँ वहाँ पर Economic Development हुई है। तो यहाँ पर सरकारें कोशिश करती है, हमारी सरकार भी कोशिश करती है कि जो हॉस्पिटल्स हैं उनको जो है अच्छे से डेवलप किया जाए, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको इम्प्रूव किया जाए। तो आयुष्मान भारत स्कीम भी आई थी, तो वहाँ पर पाँच लाख तक की जो राशि राशि थी वो दी जाएगी, ओके, जो भी पेशेंट होगा तो उसका खर्चा सरकार उठा रही है। तो ऐसी बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स भी हैं जहाँ पर कोशिश की जाती है कि लोगों को क्वालिटी लाइफ दी जाए। तो यहाँ पर Economic Development की बात कर रहे हैं, तो अभी भी इकोनॉमिक ग्रोथ तो हमारे देश में हुई है, लेकिन Economic Development के मामले में हम पीछे हैं।
आगे बात कर रहे हैं लेवल ऑफ़ एजुकेशन कि एजुकेशन सब तक पहुँचे ओके तो यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल्स खोले जाते हैं हमारे इंडिया में ताकि कि अच्छी और सस्ती एजुकेशन बिना फ़ीस के कई बार फ़ीस माफ़ होती है, कई बार बहुत कम फ़ीस होती है। तो बच्चे जो हैं एजुकेट हों, कोई भी बच्चा गरीबी की वजह से जो है पढ़ाई से वंचित ना रह जाए तो यहाँ पर यह भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है अगर क्वालिटी लाइफ हमने पैदा करनी, क्योंकि अगर बच्चे उनको एजुकेट नहीं किया गया टाइमली एजुकेशन नहीं मिली, दिमाग जो है माइंड डेवलप नहीं होगा, ओके तो फिर सोसाइटी को आने वाले समय में वो फ़ायदा नहीं मिल सकेगा जो एक एजुकेटेड इंसान दे सकता है, ओके। हालाँकि मैं ये नहीं कह रहा कि जो अनएजुकेटेड हैं वो सोसाइटी को फ़ायदा नहीं दे रहे हैं, वो भी दे रहे हैं, लेकिन एजुकेशन अगर बच्चा ग्रहण करता है तो वो आगे जाके अपनी एजुकेशन के बेस पर अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है, ओके। आगे यहाँ पर बात बोली गई है, अगर एजुकेशन बच्चा लेता है तो आने वाले समय में हो सकता है वो साइंटिस्ट बने, हो सकता है कोई रिसर्चर बने, जैसे हमारे पूर्व राष्ट्रपति जी थे एपीजे अब्दुल कलाम, वो भी बहुत गरीब घराने से निकल के आए थे, ओके। तो उन्होंने भी पढ़ाई की, पढ़ाई के बेसिस पे एरोस्पेस में इंजीनियरिंग की, बाद में उसको, उनको जो है मिसाइल मैन का नाम दिया गया, ओके। काफ़ी सारी मिसाइल्स में उन्होंने जो था अपना योगदान दिया उनकी अच्छी प्रोडक्शन बनाने के लिए। तो आगे बात की गई है और भी बहुत सारे वेरिएबल्स हैं जहाँ पर क्वालिटी लाइफ जो है डिपेंड करती है। तो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो है Economic Development के बारे में बताई गई है। और साथ ही साथ यहाँ पर बात बोली गई है कि जब भी प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ बढ़ती हैं, सपोज करो पहले एक, एक साल पहले एक टन किसी पर्टिकुलर कमोडिटी की प्रोडक्शन हो रही है, एक साल बाद वो बढ़कर दस टन हो गई है, तो यहाँ पर देखो दस गुना बढ़ गई है प्रोडक्शन। तो नेचुरली बात है अगर ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ी है तो लेबर भी ज़्यादा एम्प्लॉय करनी पड़ेगी, और साथ ही साथ अगर प्रोडक्शन ज़्यादा हुई है तो जो इनकम है वो भी बढ़ी है, लोगों के भी, फैक्ट्रीज की भी इनकम बढ़ी है, ओके। तो यहाँ पर जब प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ बढ़ती हैं तो इनकम भी जनरेट होती है, साथ ही साथ वो भी बढ़ती है, ओके। तो यहाँ पर बात बोली गई है, it means that before assuring development we need to assure growth. तो डेवलपमेंट को अश्योर करने से पहले हमें ग्रोथ को अश्योर करना होगा कि प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ चरम सीमा पर चल रही है या नहीं चल रही। तो अभी चाइना के केस में बात करें तो वर्ल्ड का काफ़ी सारा प्रोडक्शन जो है चाइना में ही हो रहा है, ओके। तो बहुत सारी इकॉनमीज जो हैं डिपेंडेंट हो गई हैं चाइना के ऊपर प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ के लिए, क्योंकि बहुत सस्ती प्रोडक्शन वहाँ पर मिलती है। अगर कोई शिप भी रिपेयर होना, करवाना होता है किसी कंपनी को, ओके, जो ट्रेडिंग शिप होते हैं, मर्चेंट शिप होते हैं, वो भी चाइना जाकर करवाते हैं, ओके। हालाँकि फैसिलिटीज़ बहुत सारी इकोनॉमीज प्रोवाइड करती है, लेकिन सबसे सस्ता पड़ता है, क्वालिटी वहाँ पर मिल जाती है, ओके। तो यहाँ पर बात बोली गई है कि हायर इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट है उसके लिए हायर इकोनॉमिक ग्रोथ चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हायर इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ऑटोमेटिकली हायर Economic Development में जो है तब्दील हो जाएगी। यहाँ पर एक कंफ्यूजन की बात बोली गई है, ओके, जिसकी यहाँ पर क्लैरिटी नहीं दी है Economist में, इकोनॉमिस्टों ने, ओके। तो यहाँ पर यह बात बोली गई है और चलिए कोशिश करते हैं इस कंफ्यूजन को दूर करें, और कैसे दूर कर सकते हैं चलिए आगे डिस्कस करते हैं।
तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए बहुत ही सिंपल सी एग्जांपल यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर बात बोली गई कि सपोज कीजिए दो फैमिलीज हैं और उनकी जो लेवल ऑफ इनकम है वो बिल्कुल सेम है, लेकिन यहाँ पर जो स्पेंडिंग है मनी की वो डिफरेंट डिफरेंट है। ओके, तो जो पहली फैमिली है वो क्या कर रही है, बहुत कम अटेंशन दे रही है हेल्थ, एजुकेशन, ओके, और कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो पैसा है, जो इनकम आई है उसको सेव किया जाए। लेकिन जो दूसरी फैमिली है वो पैसा कम सेव कर रही है और ज़्यादा कोशिश कर रही है कि हेल्थ इश्यूज़ को जो है टैकल करके जिया, जिया जाए। यहाँ पर जो भी नेसेसरी डाइट है अच्छी हेल्थ रखने के लिए उसके लिए पैसे खर्चे जाएँ और साथ ही साथ अच्छी एजुकेशन के लिए भी जो है पैसे वो खर्चे जाएँ। ओके, अगर अच्छी हेल्थ रखनी है तो अच्छी डाइट चाहिए, फ्रूट्स वगैरह, ओके, डेली की रूटीन आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो उसके लिए आपको पैसा खर्चा करना होगा। तो यहाँ पर बात बोली गई है कि जो दूसरी वाली फैमिली है जो पैसा खर्चा कर रही है हेल्थ और एजुकेशन के ऊपर, तो उसको हम बोलेंगे कि वो ज़्यादा डेवलप है जो पहली वाली फैमिली है जो कम पैसा खर्च खर्च कर रही है हेल्थ और एजुकेशन के ऊपर। ओके, तो यहाँ पर जो बिहेवियर है ना, ह्यूमन बिहेवियर, ओके, जो इकोनॉमी के जो लोग हैं उनका बिहेवियर उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। बेशक हायर ग्रोथ हो गई है, इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई है, लेकिन हायर डेवलपमेंट तभी होगा जब बिहेवियर चेंज आएगा। ओके, तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों के माइंड सेटअप ऐसा ही होता है कि पैसा आएगा उसको फ्यूचर के लिए बचाओ। ओके, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो पैसा आता है उसको जो जितनी रिक्वायरमेंट होती है हेल्थ और एजुकेशन या इसके अलावा जहाँ पर भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हों फैमिली के लिए, तो वहाँ पर पैसा खर्चा करते हैं। ओके, तो ये कन्फ्यूज़न I think अब दूर हो गई है, यहाँ पर अभी कोई कन्फ्यूज़न नहीं रही। आगे यहाँ पर बात बोली गई है कि बहुत सारे केसेस जो हैं डाइवर्स केसेस देखने को मिलते हैं पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमिक्स में ग्रोथ और डेवलपमेंट को लेकर। तो कई पर होता है कि हायर हायर ग्रोथ और हायर डेवलपमेंट, यहाँ पर हम यूएस की एग्जांपल ले सकते हैं, ग्रोथ भी हायर है, डेवलपमेंट भी हायर है। तो दूसरी एग्जांपल है higher growth but lower development, मतलब बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जहाँ पर ग्रोथ तो हो रही है इकोनॉमी में लेकिन डेवलपमेंट बहुत लोअर है। यहाँ पर गल्फ कंट्रीज की एग्जांपल ले सकते हैं। ओके, डेवलपमेंट के ऊपर वो खर्चा ही नहीं कर रहे। और तीसरा है lower growth but higher development, कुछ ऐसी इकोनॉमीज भी हैं ओके जिनकी ग्रोथ कम है लेकिन वो जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको खड़ा करने के लिए पैसा दे रही है, वहाँ पर जो फैमिलीज हैं अपने हेल्थ के ऊपर यहाँ पर फोकस कर रही हैं। ओके, तो यहाँ पर यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल जो जैसे बांग्लादेश है, ओके, हालाँकि वहाँ पर भी अभी धीरे धीरे ग्रोथ राइज कर रही है। ओके, तो वहाँ पर अगर बात करें तो ये भी एग्जाम्पल यहाँ पर सेट बैठ सकती है। इसके अलावा और भी जो छोटे से छोटा मुल्क होगा, ओके, जैसे आ, स्विट्ज़रलैंड की बात करें, ओके, तो ऐसे मुल्क जहाँ पर ग्रोथ तो होती है, यहाँ पर स्विट्ज़रलैंड भी अगर ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पर जब इंडियन का पैसा वहाँ पर जमा होना शुरू हुआ तभी वहाँ पर इकोनॉमी बूम में आई थी, लेकिन तब तक वहाँ पर भी जो हालात ऐसे इतने अच्छे नहीं थे। अगर आपके माइंड में कोई एग्जाम्पल है लोअर ग्रोथ को रिलेटेड कि कोई कंट्री जहाँ पर ग्रोथ कम हो और डेवलपमेंट हाई हो, तो कृपया कमेंट बॉक्स में आप टाइप करें। ओके, तो आगे यहाँ पर बात बोली गई है कि एक अलग से जो है ब्रांच इकोनॉमिक्स की स्टार्ट की गई है जिसका नाम दिया गया है ओके डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स। तो जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट डेवलपमेंट के ऊपर बात की जाएगी और साथ ही साथ जो जब अराइवल हुआ वर्ल्ड बैंक का और आईएमएफ का, तो इनके ऊपर इकोनॉमिक पॉलिसीज भी फ्रेम करना शुरू कर दिया गया कि डेवलपमेंट के ऊपर अभी फोकस करके चलना है। सो आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा है, लेक्चर समझ आया है। कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। लेक्चर को अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद लेक्चर सुनने के लिए, शुक्रिया।